नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Newz World India में। मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं पांच मिनट में पच्चीस खबरों पर। ओडिशा विधानसभा में बजट सत्र के दूसरे चरण की शुरुआत काफी तल्ख रही। इस दौरान देवगढ़ से बीजेपी विधायक सुभाष चंद्र ने विधानसभा में ही खुदकुशी का प्रयास किया। उन्होंने सदन में सैनिटाइजर पी लिया। फिलहाल उनको अस्पताल में भर्ती किया गया। और वहीं किसान आंदोलन पर बैठे किसानों को 100 दिन से भी ज्यादा हो चुके हैं। किसान नेता बंगाल की ओर कूच करने जा रहे हैं। संयुक्त किसान मोर्चा ने मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। और वहीं महाराष्ट्र के औरंगाबाद में भी लॉकडाउन लगने का फैसला अब ले लिया गया है। औरंगाबाद में भी सत्तावन हजार सात सौ पचपन लोग कोरोना संक्रमण की चपेट में आ चुके हैं, जिसमें से पाँच हजार पाँच सौ सत्तर मामले अभी भी सक्रिय हैं। एक और देश के कुछ राज्यों में कोरोना संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है, वहीं दूसरी ओर टीकाकरण में भी भारी गिरावट सामने आई है। गुरुवार को एक दिन में कोरोना टीकाकरण में स्थापित सत्तर फीसदी की कमी दर्ज की गई। देश में Corona virus का कहर लगातार जारी है। पिछले 24 घंटे में देश में तेईस हजार दो सौ पिचासी नए दैनिक मामले सामने आए हैं और वहीं 24 घंटे में देश में एक सौ सत्रह लोगों की मौत हो गई। उत्तर प्रदेश के मेरठ में रोड रेज को लेकर टैक्सी चालक को गोली मार दी। सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची है और एक आरोपी को भी मौके से गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि तीन आरोपी मौके से फरार हो गए। और वहीं सहारनपुर में ट्रैक्टर ट्रॉली लूटने वाले तीन बदमाशों को पुलिस ने मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया है, जबकि दो बदमाश मौके से फरार। आरोपियों के पास से लूटी गई ट्रैक्टर ट्रॉली, एक कार और एक तमंचा बरामद किया गया। पद्म भूषण से सम्मानित मशहूर मूर्तिकार राम सुतार का घरेलू सहायक 26 लाख रुपए की नकदी और लाखों की ज्वेलरी लेकर फरार हो गया है। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया है, जांच पड़ताल की जा रही है। मुजफ्फरनगर में दो अलग-अलग क्षेत्र में मुठभेड़ हुई है। पुलिस ने मुठभेड़ में थाने के हिस्ट्री शीटर समेत तीन बदमाशों को दबोच लिया है। मुठभेड़ में एक पुलिसकर्मी भी जख्मी हो गया। बहराइच में जमीन विवाद में बाप ने बेटे की जान ले ली। वारदात को अंजाम देने में मृतक की सौतेली मां और उसके भाई ने आरोपी का साथ दिया है। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, जांच पड़ताल की जा रही है। इंदौर में पुलिस एक लुटेरी दुल्हन की तलाश में जुटी हुई है। बताया जा रहा है कि एक महिला अलग-अलग राज्यों में शादी की है उसने और फिर डरा धमकाकर पति से रुपए ऐंठे हैं और मौका देखकर घर में रखे सोने चांदी के आभूषण लेकर फरार हो गई है। फिलहाल पुलिस महिला की तलाश कर रही है। और वहीं दिल्ली के राजौरी गार्डन में एक शख्स को उसकी गर्लफ्रेंड ने इग्नोर किया तो शख्स ने फायरिंग कर दी है। पुलिस ने दबिश देकर शख्स को किया गिरफ्तार। यूपी एटीएस की टीम ने सहारनपुर से दो बांग्लादेशी घुसपैठियों को गिरफ्तार किया गया है। दोनों पिता पुत्र बताए जा रहे हैं। उनके पास से एटीएस ने आधार कार्ड और भारतीय वोटर आईडी कार्ड भी बरामद किए। पुलिस की साइबर सेल ने दिल्ली के जनकपुरी इलाके में छापेमारी कर नौकरी का झांसा देने वाले एक फर्जी कॉल सेंटर की हकीकत उजागर कर दी है। पुलिस ने मौके से सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें से तीन महिलाएं बताई जा रही हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में महिला इंस्पेक्टर के घर हुई चोरी का खुलासा पुलिस ने कर दिया। पुलिस ने 24 घंटे में दो महिला समेत तीन लोगों को गिरफ्तार किया है।
देहरादून में किराना व्यापारी के पांच वर्षीय बेटी की अपहरणकर्ताओं ने जान ले ली है। पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। खबर मेरठ से है, जहां पर महिला को रिश्ता कराने के बहाने गाजियाबाद लाकर तीन युवकों ने सामूहिक दुष्कर्म किया। महिला ने पुलिस से शिकायत की है। पुलिस आरोपियों की तलाश में जुटी। दिल्ली पुलिस ने एक महिला और उसके प्रेमी को 45 वर्षीय पति की हत्या की साजिश रचने और पुलिस जांच को गुमराह करने के आरोप में गिरफ्तार किया। रोहतक में तेल टैंकर और बाइक की आमने-सामने की टक्कर में बाइक सवार तीन लोगों की जान चली गई है। पुलिस ने शवों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा, जांच शुरू की। hariyana के कैथल जिले में देर रात शिक्षक ने अपनी पत्नी की जान ले ली। घटना के बाद आरोपी पति मौके से फरार हो गया है। पुलिस आरोपी की तलाश में जुटी। बॉलीवुड के कई सितारे इन दिनों Corona virus की चपेट में आते नजर आ रहे हैं। अब एक्टर आशीष विद्यार्थी भी Covid-19 पॉजिटिव पाए गए हैं। उन्होंने वीडियो शेयर कर अपने कोरोना टेस्ट रिजल्ट की जानकारी दी। एक जमाने में सुपरस्टार सलमान खान की गर्लफ्रेंड रही सोमी अली एक इंटरव्यू में चौंकाने वाली बात कर गई हैं। उन्होंने कहा है कि बचपन में उनके साथ रेप किया गया है, कई मौकों पर उनका शोषण हुआ है। फिल्म की रिलीज में ठीक दो महीने का वक्त बचा हुआ है। ऐसे में सलमान खान ने एक नया पोस्टर रिलीज किया है, जहां वह एक सिल्क अवतार में नजर आ रहे हैं। साल का पहला एप्पल इवेंट इसी महीने आयोजित किया जा सकता है। इस इवेंट के दौरान कंपनी कुछ नए हार्डवेयर प्रोडक्ट लॉन्च कर सकती है। माइक्रोमैक्स भारत में एक नया स्मार्टफोन लॉन्च करने जा रही है। ये फोन माइक्रोमैक्स इन वन होगा, जिसे 19 March को लॉन्च किया जाएगा। फिलहाल 5 मिनट 25 खबरों में सिर्फ इतना ही। बने रहिए Newz World India के साथ। नमस्कार।